आज एक्स्ट्रस मैं हूँ आपके साथ बिश्चा सबसे पहले आपको खबर बता रहा है राइपूर से जहां 36 गड़ में एकल से लॉकडाउन खुल सकता है आज लॉकडाउन के अंतिन दिन जला प्रिशासन और व्यापारी संगठल में की बड़ी बैठक है जिसमें उन से र लॉकडाउन खोलने की तैयारी की जा रही है लॉकडाउन आगे बढ़ाने के लिए जिला कलेक्टर पर इस सित्यू के अनुसार निर्णे लेने के लिए स्वतंतर है तो राइपूर में काई से लॉकडाउन खुलने के आथार है जिरफ शासन व्यापारी संगठनों की आज एक बड़ी बैठक होगी आमशिक सूट के साथ लॉकडाउन खोलने की तैयारिया है और जैसा के आज जो व्यापारी संग की तरह से भी बैठक जो आयो जित्की गई है उसमें तमाम पहली उपर चर्चा होगी कि इस लॉकडाउन में कैसे साथधानिया बरतना है या क्या एत्याद बरतना है कौन-कौन सी नियमू का पालन करना इन तमाम मुद्दों पर इस बैठक में चर्चा होगी तो अंशिक सूट के साथ ये लॉकडाउन खोलेगा कल से राइपुर में लॉकडाउन रहा है जाहिर है क्योंकि राइपुर में ही सबसे ज्यादा अभी तक मरीज देखे गए हैं और ज्यादा जयनकारी के साथ पर आश्मता श्रीवम मिश्रफ ओन-लाइन पर जोड़ा है जिवम कल से लॉकडाउन खोलने वाला है क्या एतियात बरते जाएंगे क्या निर्देश दिये गए हैं एक विल्कुल देखें गया है वर्ष्य को निर्देश देखने पर आश्मारे से लॉकडाउन पर लागडाउन अगरे है जिवम के लुगडाउन पर देखने हैं का लुद्रे साथ ही कि भाच्छाव कै जो परिश हमिन तो का समय है इसके साथ ही जो दुकानों को खोलने का समय है व्यापारी सइंगठहें मान कर रहे हैं कि कि हमें दुकानों को शुवा 9 बजे से लेकर के शाम के 7 बजे तक खोलने की अनुमती दी जाए लेकिन इसके साथ ही जो जिन्हा पसादा है नहीं इनके भी इनके ये कहना है कि व्यापार को राज्वानी में आंटी छूटों के साथ के वाल 6 धंटे तक के लिए खोलने की कर लॉक्टाउन को कुछ हांटिक शूटों के साथ खोल जाए चले बहुत शुक्रिया तुमाम जन करेके लिए शिवा